Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे BABG 171 के जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को एक्सप्लेन करेंगे, जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। वे टॉपिक्स को हम लोग कवर करेंगे, डिस्कशन करेंगे। ठीक है, जैसा कि आज के सेशन में जो है ना हम लोग Unit 5 को करें कवर करेंगे। Unit 5 यानी कि B P BABG 171 के Unit 5। इससे पहले जो यूनिट 4 तक कंप्लीट हो चुकी है, आज Unit 5 का फर्स्ट क्लास है। देखिए Unit 5 में कहा रहा है लैंगिक समानता और महिलाओं का सशक्तिकरण। ये बहुत ही अच्छा यूनिट रहेगा आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से भी। ठीक है, तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा, इसमें हम लोग कवर करेंगे आज के सेशन में इसी को। ठीक है, उसके बाद देखिए वो अब तक जो है ना यूनिट 4 तक कवर हो चुकी है। जो भी अभी तक जो है क्लास कवर नहीं किए हैं सो प्लीज़ आप सभी जाके वहाँ से कवर कर सकते हैं। जो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और चैनल में जो है ना एक प्ले बना दिया गया है B P sorry BABG 171 important question with answer के नेम से मिल जाएगा। और उसका लिंक जो मैं कमेंट बॉक्स में पिन करके ऊपर में डाल दूंगा, सबसे ऊपर में आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं, सारे क्लास को कवर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे कि आज Unit 5 का फर्स्ट क्लास है, Unit 5 में देखते हैं क्या क्या है। देखिए Unit 5 में कहा जा रहा है इसमें मतलब इसमें तो टॉपिक दो ही है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं 5.3 और 5.4 हम लोग दो कवर करेंगे आज जो है ना भारत में सामाजिक धार्मिक आंदोलन। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। भारत में सामाजिक धार्मिक आंदोलन ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी, इसको कवर करेंगे। देखिए दो टॉपिक है हम कवर कर सकते हैं, इसका नेक्स्ट सेशन में इसको कवर करेंगे। अगर एक ही वीडियो में जो है ना दोनों को कवर करेंगे तो थोड़ा वीडियो लंबा जाएगा। दोनों टॉपिक्स अच्छी है और थोड़ा लॉन्ग भी है, तो मैं चाहता हूं कि एक एक टॉपिक करके बेहतरीन तरीके से आपको शॉर्ट टाइम में आपको बेहतर प्रदर्शन करवाऊँ। इसलिए मैं आज जो है ना आज के सेशन में बस एक यूनिट को मतलब एक टॉपिक को लेके जाऊंगा, ताकि आपको भी आसानी तरीके से क्लास कर पाओ और लॉन्ग वीडियो भी नहीं बन पाए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आज के भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। देखिए उसको उसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले देखिए इसको जो है ना आपको सवाल किस तरह से पूछा जा सकता है। ये जो है फाइव पॉइंट तीन जो है फाइव पॉइंट थ्री जो है आपको किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसको सब ध्यानपूर्वक सुनिए मेरी बातों को। इसको आ, आ, आपको जो है ना एग्जाम में इस तरह से पूछ सकता है, जैसे कि उन्नीसवीं सदी और बीसवीं सदी के भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन का विश्लेषण कीजिए। ठीक है, ये उन्नीसवीं सदी और बीसवीं सदी के भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन का विश्लेषण कीजिए, इस तरह से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ठीक है, सुन लिए। और चलिए हम लोग अब यहाँ से आप देखिए क्या क्या कहा रहा है ये भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन। देखिए इसमें कहा जा रहा है परंपरागत भारतीय ग्रंथों में महिलाएं समर्पित और आत्म बलिदान करती है, फिर भी कभी कभी विद्रोही और खतरनाक होती है। देखिए परंपरागत मतलब नियम कानून जो है आपका परंपरा नहीं होती, परंपरा होती है। उसके बाद जैसे भारतीय ग्रंथ में बहुत सारे ग्रंथ हैं, उसमें उसमें जो है ना महिलाएं समर्पित कर देती है, उसके तहत आत्म आत्म बलि बलिदान भी कर देती है, फिर भी जो है ना उसमें जो है ना उसका विरोधी जो होता है और ही ज़्यादा खतरनाक होती जाती है।
अगर महिलाएं जो है अपना आत्म बलिदान दे दे, महिलाएं जो है उसके प्रति समर्पित कर दे, मतलब कि हम मान के चले आप महिला हैं, आप जो है किसी के प्रति जो है पूरे समर्पित कर दिए कि हम आपका ही, आप जो करना है कर लीजिए, इस तरह से परंपरागत नियम जो है भारतीय ग्रंथों में शामिल है, ठीक है, शामिल था। उसके बाद देखिए आगे कहा जा रहा है धर्म, कानून, राजनीति और शिक्षा के ग्रंथों में जाति, वर्ग, धर्म, उम्र और धार्मिक संप्रदाय के आधार पर पुरुषों के लिए अलग अलग घोषणाएं थी। ये जो धर्म हो गया, कानून हो गया, व्यवस्था, कानून व्यवस्था, नियम हो गया, राजनीति जो है हो गया, शिक्षा वगैरह सब कुछ जो है ना, जाति वर्ग जो है, ये सभी जो है ना पुरुषों के अपेक्षा महिलाओं के अलग अलग थी, अलग घोषणाएं थी ये इन सबों में। उसके बाद आगे कहा जा रहा है इसके विपरीत महिलाओं में अंतर उनकी शारीरिक विशेषताओं और अधीनस्थ सहायक भूमिकाओं में अदा करने में देखा जाता था, जो उनकी किस्मत थी। देखिए इसके अलावा जैसे मनुष्यों के साथ जो है ना पुरुषों पुरुषों के साथ जो महिलाओं के एक तो अलग अलग सब कुछ घोषणाएं, सब कुछ नियम कानून तो सब कुछ था ही अलग अलग। उसके बाद जो इसके विपरीत में महिलाओं की एक विशेषता क्या थी, उसकी शारीरिक, समझ रहे हैं, उसकी शारीरिक विशेषता जो है ना उससे अलग थी, उसमें जो है ना उसका महत्वपूर्ण दिया जाता था और जो कि उसका किस्मत यही था महिलाओं को जो है ना उसकी शारीरिक, उसकी बॉडी। ओके, उसके बाद आगे कहा जा रहा है इतिहासकार, कई थिंकर इतिहासकार जो है भारतीय महिलाओं के चरित्र चित्रण में समान रूप से आवश्यक थे, समान रूप से आवश्यक थे, इसे इतिहासकार के द्वारा कहा जाता था। जो महिलाओं के जो है चरित्र जो होते हैं, कैरेक्टर जो होती है, उसके चरित्रण में समान रूप से आवश्यक थे और कभी-कभी महिला से संबंधित बातें विशेष ध्यान देने वाली थी, लेकिन आमतौर पर ऐसा इसलिए था क्योंकि उनकी उपलब्धियां पुरुष मानकों के द्वारा महत्वपूर्ण थी। ये है इतिहासकार के द्वारा कहा जाता था। कभी कभी जो है ना महिलाओं की जो है, महिलाओं से संबंधित जितनी भी महिला से रिलेटेड जो है जितनी भी बातें हैं हम लोग को ध्यानपूर्वक सुननी चाहिए, ध्यान रखना चाहिए उसकी बातों को। क्यों ऐसा क्यों कहा? क्योंकि उनकी जो उपलब्धि होती है, उनकी जो कैपेबिलिटी जो होती है, उसकी जो प्राप्ति होती है वो पुरुष मानकों के द्वारा ही महत्वपूर्ण होती है। यानी कि पुरुष के अलावा पुरुष के पुरुष नहीं है तो महिला भी नहीं है, ऐसा कहा जा रहा था, ठीक है। और जैसा कि जो है ना एक इतिहासकार, एक थिंकर हैं, वो कहा जाता है गेराल्डिन फॉरवर्ड्स द्वारा जो है एक तर्क दिया जा गया था कि उन मुद्दों को जिन्हें महिलाओं द्वारा मिल मिलकर किया गया, जैसा कि घरेलू कार्य और कृषि प्रौद्योगिकी, धार्मिक अनुष्ठान, उर्वरता और परिवार का आकार, आभूषण, ये सभी जो है ना कपड़ा विरासत, ये सभी जो है महिला के द्वारा, महिलाओं के द्वारा किया गया था, मिलकर किया गया था, एक समूह के द्वारा किया गया था, महिलाओं के समूह के द्वारा, ये सभी जो आप सभी देख रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद आगे कहा जा रहा है अधिकार और शादी और तलाक आदि को काफ़ी हद तक अनदेखी की गई थी। इन सभी को जो ना वो कुछ भी कर ले तो महिलाओं के लिए अनदेखी किया जाता था। उसके बाद किसी महिला दृष्टिकोण से लिखे इतिहास के संबंध में वर्जीनिया वुल्फ ने एक महिला के जीवन में विडंबना विरोधाभास को देखा। देखिए महिला दृष्टिकोण से, महिला अप्रोच के अनुसार जो है ना एक इतिहास में लिखा गया था, इतिहास के संबंध में जो है ना एक इतिहासकार थे वर्जीनिया वुल्फ। वर्जीनिया वुल्फ ने जो है ना महिलाओं के जीवन में विडंबना मतलब विडंबना मतलब होता है नकल, नकल और नकल करने वाले जो है ना विरोधा विरोध करने वाले का जो वर्णन किया था उसको देखा। ओके, चलिए अब नेक्स्ट है, आगे कहा जा रहा है कल्पना कीजिए, अब सोचिए वह सर्वोच्च महत्व है, महत्व की है, व्यवहारिक रूप से वो पूरी तरह से तुच्छ है, वो व्यवहारिक रूप से जो है ना पूरी तरह से महत्वहीन है, वो उसका कोई कर मतलब महत्वहीन ही है। इसमें यह कहा जा रहा है व्यवहारिक रूप से वो पूरी तरह से महत्वहीन है, तुच्छ है। ओके, फिर आगे कहा जा रहा वो आवरण से ढकने के लिए कविता को प्रसारित करती है, वो आवरण से किसी तरह से जो है ना ढकने के लिए कविता पर उसका इस्तेमाल किया जाता, प्रस्तावित प्रस्ताव प्रस्ता, प्रस्ता सॉरी प्रसारित करती है। वह सब कुछ कुछ है, वह सब कुछ है पर इतिहास से अनुपस्थित है। महिलाएं जो है सब कुछ है लेकिन इतिहास में उसका कोई अस्तित्व ही नहीं है, वो इतिहास में अनुपस्थित हैं। ठीक है, आगे कहा जा रहा है हालांकि भारत में ब्रिटिशों की उप-, उपस्थिति ने पूरे सामाजिक परिप्रेक्ष्य में एक क्रांतिकारी बदलाव लाया है। हालांकि जो है ब्रिटिश जबकि ब्रिटिश जब आए थे हमारे भारत में तो वो सामाजिक परिप्रेक्ष्य के जो है ना एक क्रांतिकारी में बदलाव, काफ़ी बदलाव लाया था। ठीक है, फिर आगे कहा जा रहा है देखिए मूल्यों और अधिकारों के भंडार के रूप में व्यक्ति की अवधारणा के आधार पर समानता के विचार की शुरुआत के अलावा पश्चिम के साथ यह संपर्क पहली बार भारत को दिया गया। सामाजिक प्रगति का सिद्धांत, जैसे देखिए ये जो है जब भारत में ब्रिटिशों की उपस्थिति हुई तो उस समय जो है क्रांतिकारी में क्रांतिकारी में जो काफ़ी बदलाव हुआ, उसके तो उसके मूल्य हो गया, भंडार हो गया, अधिकारी के भंडार के रूप में जो ना व्यक्ति का आधार जो है उसकी स्वतंत्रता, समानता, विचार जो है, थिंक जो है उसकी शुरुआत शुरुआत के अलावा जो है ना वो पश्चिम क्षेत्रों में जो है भारत के पश्चिम क्षेत्रों में के साथ जो है ना संपर्क जो है पहले की अपेक्षा भारत को दे दिया गया, वो पहले अब पहले की अपेक्षा से ज़्यादा अब ध्यान देने लगा। जैसे एक सिद्धांत चलाया गया था जैसे सामाजिक प्रगति सिद्धांत, उसका उसका ये विश्वास था कि मनुष्य खुद कर सकता है। सामाजिक प्रगति का सिद्धांत में जो ये विश्वास रखता था कि मनुष्य जो है खुद कर सकता है, सामूहिक कार्रवाई के माध्यम से समाज की संरचना को बदल सकता है, मनुष्य सब कुछ कर सकता है, सामाजिक कार्रवाई जो है, सामूहिक जो है रूल्स है, नियम है, उसके माध्यम से जो है ना समाज की संरचना को बदल सकता है। ये जो है सामाजिक प्रगति सिद्धांत का विश्वास था। ओके, चलिए आप आगे कहा जा रहा है भारत में सामाजिक सुधार सामान्य अर्थ नहीं था। भारत में सामाजिक सुधार का जो है ना सामान्य अर्थ था, अर्थ नहीं था, नॉर्मल अर्थ नहीं था, इसका नॉर्मल मीनिंग नहीं था। जैसे कि पश्चिम में था, जैसे कि पश्चिम में था वो सामाजिक सुधार आंदोलन इस तरह से नहीं था उसका अर्थ। वंचितों की शर्तों के उन्मूलन के लिए समाज के पूरे ढांचे की पुनः संरचना, बल्कि इसका मतलब है कि जीवन के नए तरीके और व्यवहार के तरीके की मौजूदा सामाजिक संरचना, जैसे वंचित शर्तों के अनुसार जो है छोटे छोटे जाति की वंचित परिवारों के सृजन शर्तों के मुताबिक जो है वह समाज के जितनी भी संरचना थी उसका मतलब संरचना के अलावा जो है इसका यही मतलब निकाल रहा है कि जीवन की जो है नई तरीके से और नई व्यवहार के तरीके से जो है उसके जीवन जीने के तरीके, उसके व्यवहार किस तरह से उसके तरीके के मौजूद मौजूद तरीके से उसके सामाजिक संरचना किया जाता था। ओके, आमतौर पर इस तरह के परिवर्तन क्रमिक थे। आमतौर पर इस तरह के क्रमिक जो है ना, इस तरह के परिवर्तन जो है क्रमागत थे, परंपरागत थे, कर्मिक थे, समझ रहे हैं। कर्मिक मतलब परंपरागत हो गया, कर्मांगत हो गया, लगातार जो गया, क्रमवाइज हो गया, वे थे और उच्च वर्गों द्वारा शुरू किए गए थे। ये सभी जो है ना उच्च वर्गों के द्वारा ही शुरू किए गए थे। निष्पादन सिद्धांत के आधार पर भारत में सामाजिक परिवर्तन बहुत लंबे समय के लिए था। ये जो है ना सामाजिक परिवर्तन जो है काफ़ी समय तक समय के लिए था। उसका समाज के ऊपरी स्तरों के व्यवहार और तरीके से निचले हिस्से व्यवहार में आया। समाज के जो ऊपरी स्तर के उच्च जाति के लोग थे, उच्च स्तर के लोग थे, उसके व्यवहार के अनुसार जो है तरीके से जो है ना निचले जो है छोटे जाति के लोग उसके व्यवहार में ये सभी परिवर्तन आए। धीरे धीरे ब्राह्मण हो गया, समाज हो गया, आर्य समाज, सत्य सत्य शोधक समाज, ये सभी संगठन का जो है ना एक प्रकार का इस पर सवाल उठने लगा। ये जितने भी समाज समाज हैं इस पर एक सवाल उठाया गया, ठीक। उसके बाद विभिन्न सामाजिक सेवा संस्थानों ने समाज के कम भाग्यशाली समूहों को मामले को उठाया और जाति अत्याचार के दल दलदल से भारत को बाहर निकाला। ये सभी जो है ना विभिन्न सामाजिक सेवा साधारण जो संस्थान थे, इन सभी से जो है ना उसके कम भाग्यशाली समूहों के माध्यम से उसको उठाया और इसके अत्याचार से जो है ना दल बदल से भारत को बाहर निकाला है। जैसे कि देखिए उन्नीसवीं सदी में हिंदू धर्म से सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन सामाजिक और कानूनी असमानताओं के खिलाफ थे। उन्नीसवीं शताब्दी में जो थे हिंदू सामाजिक जो है सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन जो थी वह सामाजिक रूप से और कानूनी तौर तरीके से वो जो है ना एक दूसरे के खिलाफ थे और समान असमानता के रूप में एक दूसरे के खिलाफ थे। उसके बाद आगे कहा जा रहा है जाति और लैंगिक के आधार पर समाज में भेदभाव का उन्मूलन उन आंदोलन का मुख्य बिंदु था। ये जो जाति हो गया, धर्म हो गया, उसके बाद लैंगिक मतलब होता है स्त्री पुरुष से संबंधित जो है वो उस पर समाज पर भेदभाव का उन्मूलन के रूप में आंदोलन का एक मुख्य बिंदु माना गया था। उसके इसमें जो है सामाजिक संस्थाओं और प्रथाओं जैसे कि बाल विवाह हो गया, विधवाओं की स्थिति होगी की सुधार हो गया, उसके बाद एकता और महिलाओं की संपत्ति और शिक्षा के अधिकार से वंचितों पर प्रहार प्रहार शामिल है, जिनमें से विभिन्न समुदायों की धार्मिक प्रभाव में निहित है। ये सभी जो जैसे कि हो गया बाल विवाह हो गया, विधवा के लिए स्थिति होगी, ये सभी पर जो है ना जैसे संपत्ति होना मिलना चाहिए, शिक्षा मिलनी चाहिए, इस पर एक सवाल आने लगा, प्रहार शामिल होने लगा, उस पर प्रहार करने लगा कि इस पर मिलना ही चाहिए। और आगे कहा जाए जैसे कि यहाँ देखिए आगे और समझ में आ जाएगी, ब्रिटिश सरकार के साथ काम करने में राजा राम मोहन राय ने अनुभव ने राजा राम मोहन राय के अनुभव ने उन्हें सिखाया कि हिंदू परंपरा अक्सर पश्चिमी मानकों के द्वारा विश्वसनीय नहीं मानी जाती थी। ये जो है ब्रिटिश सरकार जो थी, ब्रिटिश सरकार जब भारत आए थे उसके बाद जो है ये राजा राम मोहन राय जो है उसके साथ साथ रहने के साथ साथ उसका अनुभव ये समझने लगा, ये सिखाने लगा कि हिंदू परंपरा जो होती है, हिंदू परंपरागत नियम जो होती है उसकी जो है उसके बाद ये अक्सर जो पश्चिमी मानक जो होते हैं, पश्चिमी भागों के क्षेत्रों जो होते हैं उसका तो विश्वसनीय माना नहीं जाता था, उसके जो बातों को ध्यानपूर्वक नहीं जाना माना जाता था, उसके बाद इसका विचार से नहीं, नहीं करती थी। इसका मतलब भारतीयों के जो विचार ही नहीं करती थी, ठीक है। और इसने इसने उसे धर्म को फिर अपनाने से को प्रेरित किया, फिर इसने जो है ना उसे धर्म को फिर से अपनाने के लिए प्रेरित किया राजा राम मोहन राय ने। ये साबित करके कि हिंदू परंपराओं को अपने यूरोपीय परिचितों को वेद बनाना चाहते थे। ये साबित करके कि जो है ना राजा राम मोहन राय ये साबित करना चाहते थे कि हिंदू परंपरा जो है ना यूरोपीय परिचितों को वेद बनाया जाता था।
अंधविश्वासी व्यवहार जो हिंदू धर्म को नाकाम करते थे, ये अंधविश्वास जो है बहुत सारे अंधविश्वास है ना, ये हो सकता है वो ये वो डिस जो है इसके अनुसार वे इसके व्यवहार के अनुसार हिंदू धर्म को नाकाम करते थे। उसका इसके उद्देश्यों को शुद्ध भावना के कोई लेना देना नहीं था। देखिए आगे कहा जा रहा है हिंदुओं की राजनीतिक आकांक्षाओं को अपील करते हुए राजा राम मोहन राय ने कुछ शब्द लिखे हैं जो इस प्रकार हैं। हिंदुओं की वर्तमान प्रणाली को उनके राजनीतिक हितों को बढ़ावा देने के लिए अच्छी तरह से गणना नहीं की जा रही थी। देखिए हिंदू की जो वर्तमान स्थिति है, जो प्रेजेंट टाइम में जो उसकी उसकी प्रणाली थी, उसके राजनीतिक हितों को बढ़ावा देने के लिए जो है उसके राजनीतिक स्थिति में सुधार लाने के लिए जो है ना अच्छी तरह से उसकी जो है ना जनगणना गणना उसके बारे में तालमेल उसके बारे में विचार नहीं की जा रही थी। ये आवश्यक है कि कम से कम उनके राजनीतिक लाभ और सामाजिक आराम की खातिर उनके धर्म में कुछ बदलाव होना चाहिए। ये ये कम से कम होना चाहिए कि जो है उसके लिए धार्मिक हो गया, सामाजिक हो गया, उसकी जीवन यापन के लिए कुछ ना कुछ बदलाव होनी चाहिए, बदलाव करनी चाहिए। ये जो है राजा राम मोहन के द्वारा कुछ लिखा गया तथ्य था, ठीक है। और आगे कहा जा रहा है जैसे कि देखिए इसके अलावा जो है ना राजा राम मोहन राय ने महिलाओं को संपत्ति के अधिकार देने के पक्ष में लड़े। राजा राम मोहन राय ने महिलाओं के प्रति जो है ना उसको संपत्ति का अधिकार मिलना चाहिए, शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए, इसके पक्ष में उन्होंने विरोध भी किया, ठीक है। और अपने तर्क के पक्ष में उन्होंने महिलाओं के लिए दया दया भाग में दिए गए कानूनों की वकालत करने के लिए संपत्ति और विरासत के अधिकार से संबंधित प्रावधानों पर प्रकाश डाला। ये जो है राजा राम मोहन राय ने उसके पक्ष में, महिलाओं के पक्ष में जो है उसके दयाभान के लिए कानूनों में जो वकालत होती है उसके अनुसार जो है ना उसकी सम, उससे उस लिए संपत्ति हो गया, विरासत हो गया, उसके अधिकार से उसके ऊपर प्रकाश डालने लगा, उस पर गौर करने लगा, उस पर ध्यान देने लगा। अपनी पुस्तिका महिलाओं के प्राचीन अधिकारों पर आधुनिक अतिक्रमण में उन्होंने विरासत के हिंदू कानून में बदलाव के लिए अनुरोध किया ताकि हिंदुओं की विधवाओं में सुधार हो जाए। ये सभी जो है ना वो बदलाव करने के लिए अनुरोध किया। देखिए फिर आगे कहा जा रहा, आगे देखिए, आगे ये है कि हालांकि समाज सुधार आंदोलन की प्रवृत्ति जो है ऊंची जाति या ऊंची ऊपरी वर्ग की महिलाओं के चारों ओर घूमती है। ये जो है ना समाज सुधार आंदोलन जो है ऊंचे जाति के लोगों की, ऊंचे जाति की महिलाओं के चार चारों ओर घूमती है, जो सुधार के प्रमुख वस्तु थी, जो सुधार के प्रमुख वस्तु थी। ये ज्योतिबा फूले थे, ये जो ज्योति ज्योतिबा फूले थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सुनिएगा ध्यानपूर्वक। जिन्होंने व्याख्यान की रूपरेखा को विस्तृत किया था। ज्योतिबा फुले ने जो ना व्याख्यान की रूपरेखा को विस्तृत किया और स्वतंत्रता और समानता जैसे सार्वभौमिक मूल्यों के प्रतिमान के भीतर धार्मिक ग्रंथों की आलोचना की। ये ज्योतिबा फुले ने जो है काफ़ी व्याख्यान की रूपरेखा किया और उसके विस्तृत यह किया कि स्वतंत्रता, समानता जैसे सार्वभौमिक मूल्य जो होती है, सार्वभौमिक सामूहिक सामाजिक मूल्यों के प्रतिमान के भीतर जो है धार्मिक ग्रंथों की आलोचना की, उसके बारे में चर्चा की। जैसे अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में 1873 में फूले ने सत्य शोधक समाज जैसे सत, सत्य शोधक समाज का मतलब होता है सत्य के साधकों की सोसाइटी को बहुजनों, शूद्रों और अतिशूद्रों को मुक्त करने का शोषण और अत्याचारों से बचाने बचाने के मुख्य उद्देश्य के साथ गठित किया। ये जो है ज्योतिबा फूले ने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में जो है सत्य शोधक समाज जो सत्य के साधकों की सोसाइटी में के साथ जो है बहुजनों बहु बहुल बहुलक संख्या बहु उसके शूद्र हो गया, क्षुद्र जाति के लोग, उसके बाद अति शूद्र उससे भी निम्न जाति के, ये सबको जो है ना शोषण करने के लिए, उसके बाद अत्याचार से बचाने के लिए उसका साथ साथ दिया, उसका उद्देश्य बनाया गया, ठीक है। और आगे कहा जा रहा है फूले धर्म की ब्राह्मणिक व्याख्या का एक गंभीर आलोचक था और दृढ़ता से आगे रखा कि हर धार्मिक पुस्तक अपने समय एक उत्पाद और उनके सत्य है और वह अस्थायी और सार्वभौमिक वैधता नहीं है। ये सभी द, जो है द, फूले के द्वारा ब्राह्मण वर्ग के हो गए, गंभीर आलोचक थे, उसके जो है ना उसके आगे आगे रखा, ठीक है। उसके आगे कहा जा रहा है सर्वप्रबंध और उनके धार्मिक ग्रंथ मानव मानव निर्मित है और वे एक ऐसे वर्गों की स्वार्थी हित है का प्रतिनिधित्व करते हैं जो ऐसी पुस्तकों के निर्माण के द्वारा अपने स्वार्थी उद्देश्यों को आगे बढ़ाने और बचाने की कोशिश कर रहे हैं। और आगे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लोग का इम्पोर्टेंट है, उन्होंने जो है ना अपनी पत्नी सावित्री बाली सावित्रीबाई फूले की शिक्षित करने के बाद जो है अगस्त अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में भारत में लड़कियों के लिए एक स्कूल खोल दिया। जब उनकी पत्नी जो है वो शिक्षित हो गई, जो पत्नी का नाम ज्योतिबा सावित्रीबाई फूले थी, ठीक है, फूले, ये ज्योतिबा फूले की पत्नी थी सावित्रीबाई फूले। उसको शिक्षित करने के बाद जो है ज्योतिबा फूले ये चाहते थे कि भारत में भी स्कूल खोली जाए ताकि लड़कियां पढ़ सके, इसीलिए उन्होंने अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में भारत भारत में लड़कियों के लिए एक स्कूल खोल दिया। उनके लिए सम्मान, अधिकार, न्याय और महिलाओं के लिए अवसर और समाज में के दलित वर्गों को प्राप्त करने के लिए फूले को कभी-कभी भारतीय सामाजिक क्रांति के जनक कहा जाता है। इस तरह से जो है ना वो लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए और दलित वर्गों की जो है ना उसकी एक प्रकार का भगवान माने जाने लगे। उसके बाद कभी-कभी जो है ना ज्योतिबा फूले को भारतीय क्रांति का जो है ना भारतीय सामाजिक क्रांति का जनक कहा जाने लगा, ठीक है। इस तरह से देखा तो भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में यही कहा जा रहा है, इसी का कथन था। उसका नेक्स्ट टॉपिक है जो है लैंगिक के बारे में अंबेडकर के परिप्रेक्ष्य। देखिए इसका जो है ना टॉपिक्स नेक्स्ट सेशन में हम लोग कवर करेंगे। ये आज के लिए इनफ ही है, इनफ है और वीडियोज भी काफ़ी लंबा लग रही हो गई है। तो आई होप कि जो है ना भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में समझ गए, राजा राम मोहन राय क्या कहते थे, ज्योतिबा फूले क्या चाहते थे, ठीक है, इस प्रकार कहा गया। और अम्बे जो है ब्रिटिश आए, किस तरह से सुधार बदला मतलब बदलाव आया, इस तरह से जो है धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में संपूर्ण रूप से हम लोग समझ गए। ये टॉपिक्स कवर हो गई है, ठीक है। आप सभी जो है इसको एक बार और रिवीजन कर लीजिएगा ताकि आपको आसानी तरीके से फिर से समझ आ जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही रहने देते हैं, कल के सेशन में हम ये फाइव यूनिट Unit 5 को कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद और भी क्लास की जो और भी सब्जेक्ट की क्लासेस अपलोड हो रही है रेगुलर, आप सभी हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और क्लास करते चलिए, ठीक है।
और मेरा एक्सप्रेशन के बारे में ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगर चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए, ठीक। और कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, all the very best.